अबर गवालियर से है जो एक सुपदर साल पुराना गवालियर ट्रेड फियर मेले को दू वर्स बाद चालूब करने के गोश्णाचा उदा निवंबर को की गई थे लेकिन आज तक मेले में कोई विवस्ता होती नसल नहीं आ रही है पूरे मामले को लेकर मेला सचेब निरंजन अश्रिवास्ताप से बात की गई तो मेला सचेब ने कहा कि मेले की टेंडर प्रक्रिया पूरी कर ली गई है वहीं आज यानि तीन दिसंबर को दो पहरी एक बज़े टेंडर खूला जाना है अब सबाल यह उठता है कि मेला अद्रक्ष और मंत्री ओम प्रकाश्व सकलेचा यह उदासींता की कारण ना तो मेला बोट का गठन हुआ और ना ही ठेकेदारों को 2020 और 21 का बकाया 60 लाग उर्पए दिया गया सोचने वाली बात यह है कि सस्थी में 25 दिसंबर से मेले का शुभारंब क्या एक ओप्चारिक तबन कर रह जाएगी क्याम करता हूं मैं इस सीटे कैमरा मतलब के दुकान है यह रहें पर किराई बे लगाते हैं कि मेला प्रचिविकंड लगवाता है इसके टेंडर लिकलते हैं टेंडर डालते हैं जिसका कम हो था वसी को टेंडर मिलता तब कितने साल लाए है दस-पंदरा साल हो होगी लगा समज्स में हूं दो लुज़ी सिकेश में लग लिए लगा थे ऋयह से लांने मिलता था हमने करीब एन नीज टेंडर जो एक बज़े से उनके से खुलने की कारवाई होगी यह सब ऑनलाइन टेंडर हैं कमेटी के समखची टेंडर खोले जाएंगे जिसमें बिजली के हैं तीन वाले हैं सफाईग वाले हैं वो उन लोगों के पेमेंट अभी हमको करना थे वो चुकि उसके बाद से बहुत की बैठक नहीं हो पाई थी